Hi guys, welcome to my channel. कैसे हो आप सभी लोग? आशा करती हूँ आप सभी लोग बहुत ही अच्छे होंगे। सो, दोस्तों, आज मैं फिर से शेयर करने वाली हूँ इस रोबो कुक में एक बहुत ही अच्छी सी यम्मी सी रेसिपी। पिछली वीडियोस में मुझे बहुत से कमेंट आए कि राइस के अलावा कुछ और कुक करके दिखाइए, जैसे कि कोई सब्जी। सो आज मैं आप लोगों के साथ में इसमें शेयर करूँगी बनाकर टेंगी आलू की रेसिपी। जी हाँ, टेंगी आलू की रेसिपी बहुत ही यम्मी लगती है। सो मैं इसमें आज आप लोगों को दिखाऊंगी बनाकर कि किस तरीके से इसमें टेंगी आलू की सब्जी है वो बना सकते हैं। सो दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको बता देती हूँ इस रोबो कुक के बारे में, जो कि मुझे बहुत पहले रिसीव हुआ था एंड मुझे ये बहुत अच्छा लगा। पर्सनली मैं बता रही हूँ, मुझे बहुत पसंद आया है। तो इसके फीचर्स होते हैं जो हैं वो भी बहुत ही अच्छे हैं। सो फ्रेंड्स, ये है इलेक्ट्रिक Robo Cook, जो कि स्मार्ट रोबो कुक है एंड ये खासकर उन लोगों के लिए बहुत अच्छा है जो बैचलर हैं एंड हम वुमेन के लिए भी कम थोड़ी ना है, हाउस वाइफ के लिए ज़रूरी थोड़ी ना है कि हम लोग kitchen में जाए, गर्मी में मरें तब खाना बनाएं। हम लोग भी तो चाहते हैं कि हॉल में बैठ के एसी वगैरह के पास में फ़ैन वगैरह ऑन करके कूलर के सामने बैठ के आराम से टीवी देखते हुए ब्रेकफास्ट, लंच, Dinner सब कुछ बना के तैयार करें और अपनी फैमिली को प्यार से खिलाएं। सो, दोस्तों, ये जो है इलेक्ट्रिक रोबो कुकर मुझे बहुत ही अच्छा लगा है। सो, चलिए पहले मैं इसकी अनबॉक्सिंग करती हूँ, आप लोग दिखाती हूँ किस तरीके से ये रिसीव हुआ है मुझे। सो, इस तरीके से हम ओपन करेंगे एंड एक और पार्ट है एंड इस तरीके से ये ओपन हो गया है। सबसे पहले इस तरीके से थर्माकोल की लेयर मिलती है जो कि मैं निकाल दे रही हूँ। ये सेफ्टी के पर्पज़ से बहुत अच्छे से कवर हो के आता है। जिस जिस बॉक्स में ये आया है, एक और बॉक्स ऊपर से बड़ा सा कार्डबोर्ड लग के आया था, उसमें ये वाला बॉक्स पैक था। सो चलिए अब मैं निकालती हूँ कुकर। ये रहा हमारी kitchen का स्मार्ट रोबो कुक, जो कि बहुत ही प्यारा है। ये देखिएगा। तो चलिए इसको ओपन करते हैं। इस तरीके से पॉलीथीन में इसे कवर था, ये रही, हटा दिया। तो दोस्तों, अब मैं आपको दिखाती हूँ कि इसमें क्या-क्या मिल जाता है। तो इसको मैंने ये ओपन किया और इसमें एक ये पॉली पैक मिली जिसमें मुझे क्या-क्या सामान मिल जाता है। सबसे पहले हमको इसमें मिल जाती है एक ये बुक, ये है Geek Robo Cook, ये है बुक जिसमें आपको बहुत सारी रेसिपी मिल जाएंगी। इसमें बहुत सारी रेसिपी दी गई हुई हैं, आप इनसे पढ़कर और देखकर रेसिपी बना सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे मैनुअल मिल जाता है, जहाँ जिसमें इसमें बनाने के सारे प्रोसेस लिखे हुए हैं, इसको किस तरीके से ओपन करके धुला जाता है, वॉश किया जाता है, ये सारी प्रोसेस इसमें लिखी हुई है। सो मैनुअल आप लोग ज़रूर पढ़ लेना एक बार इसकी जानकारी के लिए। और उसके बाद ये मिल जाता है warranty and thank you card, जो कि है ये। और और इसमें मिल जाते हैं ये दो सिलिकॉन के पकड़ने वाले। तो हीट हो जाता है जब इसे, तो इसको निकालने के लिए बहुत अच्छे हैं एंड और भी यूज़ के लिए भी आ सकते हैं। सो ये एक मिल जाता है ये मेजरमेंट कप, जो कि आप इसे नाप तोल करके बना सकते हैं, राइस हो या फिर पानी वगैरह नाप के डालना हो उस, उसके लिए। ये वायर जिस इसमें लगेगी एंड एक ये स्पैचुला, तो बहुत ही क्यूट सा है ये, एक ये मिलेगा। सो बस इतना सा इसमें सामान मिल जाएगा। उसके बाद ये मिलेगा एक फाइव लीटर का बहुत बड़ा सा बाउल, इनफ है एक अच्छी बड़ी फैमिली के लिए, इनफ है फाइव लीटर, ये फाइव लीटर का है। और यहाँ पे मेजरमेंट दिया गया हुआ है, आप लोग देख सकते हैं जितना भी आपको खाना कुक करना है, वाटर डालना है जितना, वो सब मैनेजमेंट करके मैनेज करके डाल सकते हैं यहाँ पे आप। और यहाँ पे ये देखिए, यहाँ पे भी मैंने वो दिए हुए हैं पॉइंट, आप देख सकते हैं जहाँ पे ये दिख रहे हैं ना, यहाँ पर भी आपको पॉइंट मिल जाते हैं कितना आपको पानी डालना है, अंदर से भी देख सकते हैं। सो ये है। और ये रहा कुकर का नीचे का बेस। तो चलिए अब मैं आप लोगों को इसके बारे में बताती हूँ कि ये कैसे वर्क करता है एंड इसमें कैसे कुकिंग कर सकते हैं। सो गाइस चलिए अब मैं आप लोगों को इस कुकर के बारे में बताती हूँ। ये पूरा दिखने में कुछ ऐसा आ, दिख रहा है, आप देख सकते हैं। एंड ये है मेरा pressure cooker, electric pressure cooker. So friend जो कुछ ऐसा दिखता है एंड यहाँ पर ये आपको लिड मिल जाता है इसका। यहाँ पे ऑप्शन दिया हुआ है, ये देखिए क्लोज एंड ओपन। ये एरो जो दिख रहा है इसको इस तरफ घुमा देंगे तो ये ओपन हो जाएगा, इस तरफ घुमाएंगे तो ये क्लोज हो जाएगा। सो, मैं इसको ओपन करके इस तरीके निकाल के दिखा देती हूँ। इस तरीके से ये निकल आएगा एंड फिर इसे आपको लगाना है ओपन की तरफ, फिर इस तरफ क्लोज कर देना है। और साथ में ये मिल जाता है प्रेशर रिलीज़ करने के लिए, ये ऐसे करेंगे तो यहाँ पे ये खुल जाता है, प्रेशर रिलीज़ हो जाता है। ऐसे कर देंगे तो ये ऑफ हो जाता है जब आपको प्रेशर देना हो तो। तो ये ऑन ऑफ का ये बटन दिया गया हुआ है। और उसके बाद अब मैं बात करती हूँ इनके फीचर्स की। सो, यहाँ पे यहाँ से आप ऑन कर लेंगे इसको। उसके बाद कीप वार्म, यहाँ पे आपको कीप वार्म करना पड़ेगा, खाना गर्म रहेगा, आपको यहाँ से स्टार्ट करना पड़ेगा। खाना जब बन जाए तो यहीं से कैंसिल करना पड़ेगा। एंड डिले टाइमर, आपको जो कहीं जाना है सो आप यहाँ पे अपना डिले टाइमर लगा सकते हैं, खाना कुक करने के लिए छोड़ सकते हैं। आप जितनी देर में भी आएंगे आपको खाना आपको बना मिलेगा, यहाँ पे टाइमर आ जाएगा। सो आप इसे सेट कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे राइस का राइस बनाना तो राइस का बटन, दाल बनानी है तो दाल का, सांभर के लिए, ये पोंगल यानी खिचड़ी के लिए, इडली के लिए, एंड इडली भी इसे बन सकती है। और, और भी बहुत सारे ऑप्शन, मतलब और भी बहुत सारी चीज़ें इडली वाले ऑप्शन से बन सकती हैं।
ये बटन दिया हुआ है सोटे का। सो जब भी हम कुछ चीज़ें जैसे भूनते हैं, सोटे करते हैं, चटकाते हैं, जैसे कि जीरा वगैरह। सो ये है ये है मैनुअल। जैसे ही हम लोग मैनुअल पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे टेस्ट वगैरह सेट करने के लिए रहता है। ये देखिए, हम लोगों को क्विक बनाना है तो क्विक पे करेंगे, मीडियम कर दें, स्ट्रॉन्ग बनाना है स्ट्रॉन्ग पे कर देंगे। ये प्लस माइनस दिए गए हुए हैं कम ज़्यादा करने के लिए, अपना टाइमर एंड एंड ऑल। और हाँ, आपको जब भी आप ये इन इन तीनों बटन का यूज़ करेंगे, आप सोचो कि खाने जल्दी हमारा खाना बन जाएगा, कोई टेस्ट में कमी होगी, टेस्ट में कोई कमी नहीं होगी। जैसा क्विक पे बनेगा ठीक वैसा मीडियम पे, वैसे स्ट्रॉन्ग पे टेस्ट अच्छा रहेगा, सेम रहेगा। और उसके बाद यहाँ ये दिया गया है नॉन वेज, नॉन वेज भी इसमें बना सकते हैं, बिरयानी भी बना सकते हैं, मीट भी बना सकते हैं, chicken and free fish. So ये रहे इसके सारे ऑप्शन। और जब भी आप इसमें कुक करेंगे टाइमर यहाँ आ जाएगा, उस हिसाब से जब आप इसको लिड लगा देंगे तो यहाँ पे जब पूरा प्रोसेस हो जाएगा तो यहाँ पे बीप बीप लिख के आएगा एंड बीप बीप की आवाज़ भी आएगी। देन हमारा खाना है वो कुक हो जाएगा। अगर आपको खाने को अपने आप खाने को गर्म ही रखना है तो कि वार्म पे ही रहने देना, तो वो जब आप इसे ओपन करेंगे तभी गर्म ही रहेगा एंड नहीं तो ऑफ करके तुरंत आप इसे सर्व कर सकते हैं। सो ये है इसका सारे फीचर्स जो कि मैंने आप लोगों को बता दिए हैं। सो गाइस, है ना ये स्मार्ट कुकर। तो चलिए अब इसमें हम बनाते हैं टेंगी आलू की सब्जी, जो कि बहुत ही यमी लगती है एंड इसकी रेसिपी मैं आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। और हाँ, अगर आप लोग भी इस कुकर को ख़रीदना चाहते हैं तो इसका बाय लिंक मैंने अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, आप वहाँ से जाके इसे ख़रीद सकते हैं। और चलिए स्टार्ट करते हैं इस पर रेसिपी बनाना।
सबसे पहले आपको प्लग लगाकर ऑन कर लेना है, ऑन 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 एंड ऑफ का बटन है उससे प्रेस करना है। उसके बाद सौटे पे क्लिक करना है। जैसे आप सौटे पे क्लिक करेंगे तो थर्टी मिनट का टाइमर है वो सेट हो जाएगा। उसके बाद आपको डालना है टू टेबल स्पून ऑयल। तो जैसे ही मैंने इसमें सरसों का ऑयल डाला है दो चम्मच, वह गर्म हो गया है। उसमें डाला है थोड़ी सी हींग एंड थोड़ा सा जीरा। जैसे थोड़ा सा क्रैकर होगा, चटकने लगेगा जीरा, फिर हम इसमें डाल देंगे सौंफ। जी हाँ, आप इसमें सौंफ डालना बहुत अच्छा टेस्ट आता है। तो मैं जिस जिस रेसिपी का शेयर कर रही हूँ यही सारी चीज़ें पड़ेंगी, सो आप लोग देख लीजिएगा। और उसके बाद आप इसमें डालिएगा तिल। वाइट तिल मेरे पास थे तो मैंने इसमें डेढ़ से दो से डेढ़ चम्मच मैंने इसमें वाइट तिल डाले हैं। और यही जो वाइट तिल है बहुत ही अच्छा फ्लेवर देते हैं, सो ज़रूर डालिएगा इसमें। उसके बाद मैंने इसमें डाली है दो सूखी लाल मिर्च, जो सूखी लाल मिर्च आती है उनको बाद बीच से तोड़ दिया है, सो दो सूखी लाल मिर्च डाल दी है और हल्का हल्का सौटे कर लिया है। जैसे ये सारी चीज़ें सौटे हो जाएंगी फिर मैंने जो आलू हैं बारीक से आ, कट करके रखे हैं उनको डाल दूंगी और इनको थोड़ी देर भूनूंगी। थोड़ी देर भूनूंगी करीबन करीबन 10 से 15 सेकंड के लिए। और जैसे ये थोड़े से मसाले में मिक्स हो जाएंगे फिर हम इसमें मसाले ऐड करेंगे।
मसाले आपको क्या ऐड करना है, नॉर्मली जो भी आपके मसालेदारी मसाले होते हैं, बेसिक मसाले जैसे कि हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर एंड नमक और लाल मिर्ची पाउडर। अपने स्वाद के अनुसार आप इसमें नमक और मिर्ची ऐड करना, जितना आप तीखा खाते हैं, जितना आपका नमक का स्वाद है। सो बस यहाँ पे मैंने थोड़ा थोड़ा करके सभी चीज़ें डाल दी हैं, नमक भी स्वाद अनुसार डाल दिया है और उसके बाद मैं इनको अच्छे से मिक्स कर दूँगी। इनको मिला लेने के बाद हम इसमें थोड़ा सा आमचूर पाउडर भी डालेंगे, क्योंकि आमचूर पाउडर, ये जो रोबो कुक है इसमें हम जो भी कुकिंग प्रोसेस करते हैं एक साथ ही सब चीज़ें डाल देते हैं, फिर उसको बंद करके कुक कर लेते हैं। तो मतलब ध्यान नहीं देना होता है, आपकी सब्जी वगैरह बन के तैयार हो जाती है। सो मैंने इसमें थोड़ा सा आमचूर डाल दिया है और यहाँ पर ये मेजरमेंट कप की हेल्प से मैंने इसमें डेढ़ कप करीबन पानी डाल दिया है मेजरमेंट करके। सो यहाँ पे अब मैंने सारी चीज़ें डाल दी, अच्छे से बॉयल आ गई है। अब इसको मैं ढक्कन लगाकर बंद कर दूँगी एंड प्रेशर लगा दूँगी। तो यहाँ पे देखिएगा मैंने एरो को लॉक पे घुमा दिया है और लॉक हो गया है। अब मैं क्या करूँगी, कैंसिल करूँगी पहले। कैंसिल करने के बाद फिर मैं इसको इडली वाले पे क्लिक करूँगी, क्योंकि इडली भाप में बनती है और आलू भी भाप में अच्छे से पक भी जाता है। सो जैसे ही मैंने इडली पे क्लिक, क्लिक किया तो यहाँ पे देखिए मीडियम पे भी क्लिक हो गया है एंड फिफ्टी मिनट का टाइमर लग गया है। जैसे ही ये फिफ्टी मिनट कंप्लीट होंगे उसके बाद बीप बीप की आवाज़ आएगी एंड हमारी जो सब्जी है पंद्रह मिनट के अंदर बन के तैयार हो जाएगी। ऊपर से हरा धनिया डाल देंगे गार्निश के लिए। और आलू मैंने जब दबा के देखे थे पक चुके हैं, बहुत ही टेस्टी सब्जी बनी थी। एंड फिफ्टी मिनट बिना देखे, बिना कुछ किए, बिना ध्यान लगाए सब्जी है आराम से बन गई थी। आपको बार बार जाके चेक करने की ज़रूरत भी नहीं है। खाने में भी बहुत ही टेस्टी थी। आप चाहें तो इसको ड्राई भी बना सकते हैं, मैंने थोड़ी सी ग्रेवी वाली बनाई है। सो यहाँ पे सब्जी बन के तैयार है। तो मैंने सोचा कुछ मीठा भी बनाया जाए, तो मैंने फिर से इस बाउल को धो दिया है एंड उसके बाद कुकर को ऑन किया है और फिर सौटे पे लगाया है। एंड मैंने इसमें पैन में डाला है देसी घी करीबन करीबन डेढ़ चम्मच। और मैंने इसलिए दोबारा बनाना बना रही हूँ मैं, क्योंकि मैं बनाने जा रही हूँ मीठी सेवइयाँ। सो उसकी भी रेसिपी मैं शेयर कर देती हूँ। सो मैंने यहाँ पे जो घी डाला है उसको मेल्ट हो जाने देंगे। मेल्ट होने के बाद मैं इसमें जो सेवइयाँ हैं वो भूनूंगी। अगर आपके पास रोस्टेड सेवइयाँ हैं तो और अच्छी बात है, आपको भूनने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। बट मेरे पास नॉर्मल ही थी तो इस वजह से मैंने ये मछली को पहले देसी घी में थोड़ा सा डालकर भून लिया है। इनका कलर एकदम पिंक सा मतलब हो जाएगा, रेड थोड़ी सी डार्क हो जाएंगी, हम इनको निकाल लेंगे। फिर उसमें थोड़ा सा घी डालकर मैंने जो ड्राई फ्रूट कट करके रखे थे वो भी डाल देंगे। जैसे कि आपके पास भुनी हुई सेवइयाँ हैं तो आप ड्राई फ्रूट को ही फ्राई करना, देन उसके ऊपर भुनी हुई सेवइयाँ हैं वो डाल देना। सुबह थोड़ी देर इनको मैंने चलाया और सारे जो ड्राई फ्रूट हैं उनको भून लिया है। अच्छी महक आने लगती है, सौंधी सौंधी सी हमारी खीर है जो सेवइयाँ की वो बन के तैयार होती है अगर आप इस तरीके से बनाएंगे।
तो ये देखिए ड्राई फ्रूट अच्छे से भून गए हैं। अब मैं इसमें सेवैयाँ जो है वो भी डाल दूँगी, जो मैंने भून के रखी थी, मिक्स कर देंगे। एंड अब इसमें मैं डालेंगे दूध। तो मैंने इतनी सेवैयों में मैंने डाला था करीबन करीबन डेढ़ कप दूध। तो अब ये देखिए एक कप डाल दिया है, चला दिया है और अब मैं आधा कप दूध और डाल दूँगी। इनको मिक्स कर दूँगी और जितना आप मीठा खाना पसंद करते हैं उसी हिसाब से आप इसमें चीनी ऐड कर लीजिएगा। मैंने अपने अकॉर्डिंग चीनी है वो ऐड कर ली है और उसके बाद मिक्स कर देंगे और अब मैं इसमें कंडेंस मिल्क है वो ऐड करूँगी। मेरे पास कंडेंस मिल्क को जो था मैंने मावा से बनाया था, क्योंकि मैंने ऑलरेडी मेरे पास घर पे मावा बना हुआ रखा था घर का ही, तो मैंने उसको दूध वगैरह डालकर मिक्स करके पतला कर कंडेंस मिल्क बना दिया है। उसके बाद कैंसिल कर देंगे ढक्कन लगाकर और इसको मैं सांभर पे बनाऊंगी। जब हम उपमा वगैरह बनाते हैं तो सांभर पे ही क्लिक करना होता है, ग्रेवी वाले पे। इस वाले बटन से ही ये जो हमारी मीठी सेवैयाँ हैं वो बनके तैयार हो जाती हैं। और बस आठ मिनट में हमारी सेवैयाँ बनके तैयार हो गई। बीप बीप की आवाज़ आई, सुनी ना आप लोगों ने। और then अब मैं आप लोगों को दिखाती हूँ। ये देखिए कितनी टेस्टी सेवैयाँ बनी थी, दिखने में ही सुंदर लग रही है ना, बहुत ही खाने में बहुत ही टेस्टी थी। खोआ डाला था इसमें, मतलब कंडेंस मिल्क डार्क गाढ़ा गाढ़ा पड़ा था, सोंधी सोंधी सी लग रही थी, घी की भीगी भीगी सी खुशबू आ रही थी। सो दोस्तों बहुत ही टेस्टी बनी थी। यहाँ पे इलायची पाउडर है, इलायची को कूट के मैंने इसमें डाल दिया है, सो इसका फ्लेवर और भी बढ़ गया है। तो चलिए मेरा जो खाना है रात का वो बन गया है। सो ये लग गई हमारी थाली, टेंगी आलू की सब्जी, गर्मा गर्म पूरियाँ और ये मीठी सेवैयाँ। सो आप लोग भी ट्राई कीजिएगा, बहुत ही इजी है इस कुकर में खाना बनाना और बहुत ही सेफ है।
सो गाइस ये देखिए हमारी थाली ये लग के तैयार है, गर्मा गर्म पूड़ियाँ, ये टेंगी आलू की सब्जी, वाह देखने में तो बहुत अच्छी लग रही है। एंड मैंने सेवैयाँ भी इसी में बनाई हैं। और चलिए आप लोग भी आ जाइए, खाते हैं खाना, Dinner रात का करते हैं। और वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना, रेसिपी पसंद आई हो तो इसे ज़रूर से ज़रूर ट्राई करना। आगे और कौन सी रेसिपी इस कुकर में आप लोग देखना चाहते हैं मुझे ज़रूर कमेंट सेक्शन में लिख के दिखाना। एंड इसका लिंक, इस रोबो कुकर का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहाँ से इसे ख़रीद सकते हैं। सो आप भी आराम से कमरे में बैठे बैठे या कहीं पर बैठे बैठे आप कुकिंग कर सकते हैं। तो चलिए मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you for watching.